नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झामुमो एमएलए लोबिन ने बनाया Jharkhand बचाओ मोर्चा। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने रविवार को नया संगठन बनाने की घोषणा की है। इसे Jharkhand बचाओ मोर्चा का नाम दिया गया है। हालांकि इन्हें इसे गैर राजनीतिक मंच बताया है, लेकिन इसके जरिए वे उन मुद्दों को हवा देंगे जिसकी आड़ में वे लगातार कुछ महीनों से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ आग उगल रहे हैं। हेम्ब्रम ने बताया है कि अपने संगठन के जरिए वे खतियान आधारित स्थानीय नीति की लड़ाई तेज करेंगे। इसके अलावा नियोजन नीति और सीएनटी एसपीटी एक्ट को कड़ाई से लागू करने की मांग उठाएंगे। वे झारखंडी भाषा और संस्कृति के मुद्दे पर जागरूकता फैलाएंगे। रविवार को इसके लिए उन्होंने पुराना विधानसभा भवन में अपने समर्थकों के साथ बैठक की। Jharkhand बचाओ मोर्चा का मुख्य संरक्षक लोबिन हेम्ब्रम बनाए गए हैं, जबकि प्रेम शाही मुंडा और अजय टोप्पो को प्रवक्ता बनाया गया है। जल्द ही मोर्चा के पदाधिकारी राज्य के सभी प्रमंडल में सम्मेलन का आयोजन करेंगे। 21 अगस्त को चाईबासा से इसकी शुरुआत होगी। सभी जिलों की समितियां भी घोषित की जाएगी। Jharkhand में कम बारिश के कारण सूखे जैसी स्थिति का सामना कर रहे Jharkhand में सोमवार से शुरू होने वाले अगले तीन दिनों के दौरान कुछ इलाकों में भारी बारिश होने की संभावना है। अधिकारियों ने कहा है कि सोमवार से भारी बारिश होने की संभावना है। यह मंगलवार और बुधवार को और बढ़ सकती है। वर्तमान में एक अच्छी तरह से चिन्हित कम दबाव का क्षेत्र उत्तर पश्चिम और उड़ीसा से सटे पश्चिम मध्य बंगाल की खाड़ी और उससे सटे उत्तरी आंध्र प्रदेश के तटों पर स्थित है। रांची मौसम विज्ञान केंद्र के प्रभारी अभिषेक आनंद ने बताया है कि 48 घंटे के दौरान एक अवसाद में केंद्रित होने और उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में पश्चिम उत्तर पश्चिम की ओर बढ़ने की संभावना है। इस प्रणाली से राज्य भर में अच्छी बारिश और दक्षिणी और मध्य Jharkhand के कुछ हिस्सों में भारी बारिश होने की संभावना है। Jharkhand में इक्कीस सौ अठहत्तर सरकारी डॉक्टरों ने हड़ताल पर जाने की दी चेतावनी। चिकित्सकों की रांची के आईएमए भवन में हुई बैठक में स्वास्थ्य, चिकित्सा एवं परिवार कल्याण विभाग के द्वारा जारी आदेश, राज्य सरकार में नियुक्त गैर शैक्षणिक संवर्ग के चिकित्सक किसी भी निजी अस्पताल, नर्सिंग होम या जांच केंद्र में अपनी सेवा नहीं देने के आदेश पर नाराजगी जाहिर की है। इस दौरान सभी डॉक्टरों ने एक स्वर में विभाग के आदेश को तुगलकी फरमान करार दिया। वहीं बैठक में आंदोलन की रूपरेखा तय की गई। राज्य सचिव डॉक्टर विमलेश सिंह ने कहा है कि सरकार के आदेश के विरोध में रविवार को राज्य के सभी जिले के प्रतिनिधियों की बैठक हुई। इस दौरान निर्णय लिया गया है कि सरकार यदि अपने आदेश को वापस नहीं लेती है तो पंद्रह दिन के बाद राज्य भर के इक्कीस सौ अठहत्तर सरकारी डॉक्टरों के साथ आईएमए के सदस्य अनिश्चितकालीन हड़ताल करेंगे।
अनुबंध सहायक प्राध्यापकों का धरना जारी। Jharkhand सहायक प्राध्यापक अनुबंध संघ की ओर से राजभवन के सामने आयोजित अनिश्चितकालीन धरना रविवार को भी जारी रहा। मौके पर राजद प्रदेश अध्यक्ष संजय कुमार यादव, प्रदेश महासचिव पूनम यादव और प्रदेश प्रवक्ता अनिता यादव ने अनुबंध प्राध्यापकों की मांगों का पुरजोर समर्थन करते हुए कहा कि जब Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपने घोषणा पत्र में ही साफ कहा है कि सभी अनुबंध कर्मियों को नियमित किया जाएगा, तब उन्हें अपने वादा से मुकरना नहीं चाहिए। उन्होंने इस संबंध में सरकार से बात करने का आश्वासन दिया। प्रधानाध्यापकों का कहना है कि जब राज्य के विश्वविद्यालय व अंगीभूत महाविद्यालयों में शिक्षकों की घोर कमी थी, उस समय उच्च शिक्षा की गुणवत्ता लाने के उद्देश्य से हम घंटी आधारित अनुबंध शिक्षकों की नियुक्ति सत्रह अठारह में की गई थी। पीएम मोदी से सीएम Hemant ने मांगा विशेष पैकेज, सुखाड़ की चपेट में Jharkhand. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सुखाड़ से निपटने के लिए केंद्र सरकार से राज्य के लिए विशेष पैकेज की मांग उठाई है। रविवार को नई दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में संपन्न नीति आयोग की शासी निकाय की बैठक में उन्होंने राज्य हित से जुड़े मसलों को उठाते हुए केंद्र से सहयोग की मांग की। उन्होंने कहा है कि लघु सिंचाई परियोजना से सिंचाई सुविधाएँ बढ़ाने के लिए विशेष पैकेज आवश्यक है। हर तीन चार साल पर राज्य को सुखाड़ का दंश झेलना पड़ता है। इस वर्ष अभी तक सामान्य से पचास प्रतिशत कम वर्षा हुई है। बीस प्रतिशत से भी कम जमीन पर धान की रोपनी हो पाई है। राज्य सुखाड़ की ओर बढ़ रहा है। केंद्र सरकार से आग्रह है कि विशेष पैकेज स्वीकृत किया जाए ताकि सुखाड़ से निपटा जा सके। Jharkhand जनजातीय महोत्सव के मुख्य अतिथि भूपेश बघेल। Jharkhand जनजातीय महोत्सव 2022 का गवाह Jharkhand बनेगा। यह कार्यक्रम Ranchi के मोराबादी मैदान में 9 और 10 अगस्त को आयोजित होगा। इस समारोह में नॉर्थ ईस्ट के कलाकार भाग लेंगे और इस दौरान समृद्ध जनजातीय जीवन दर्शन की झांकियों से देशवासी रूबरू होंगे। जनजातीय कलाकारों की अद्भुत और अविस्मरणीय कला के प्रदर्शन को लेकर राज्य सरकार की ओर से तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है। इस समारोह में जनजातीय इतिहास, साहित्य, मानव शास्त्र समेत अन्य विषयों पर संगोष्ठी, कला एवं संगीत, परिधान, फैशन शो, खान पान और सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित होंगे। बता दें, इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि सांसद शिबू सोरेन होंगे और 10 अगस्त को आयोजित समापन समारोह के मुख्य अतिथि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल होंगे।
पेनाल्टी शूट आउट में भारतीय महिला हॉकी टीम ने जीता पदक। राष्ट्रमंडल खेल में भारतीय महिला हॉकी टीम ने रविवार को कांस्य पदक के लिए खेले गए मैच में न्यूजीलैंड को पेनाल्टी शूट आउट में दो एक से पराजित कर जीत हासिल किया है। इस जीत में सिमडेगा की बेटी सलीमा टेटे की अहम भूमिका रही। बता दें, मैदानी खेल में दोनों ही टीम एक एक गोल की बराबरी पर थी। भारतीय महिला हॉकी टीम की ओर से उनतीसवें मिनट में सिमडेगा की सलीमा टेटे एक शानदार गोल कर टीम को बढ़त दिलाई। तीन क्वार्टर तक भारत एक जीरो से आगे रहा, लेकिन अंतिम क्वार्टर में न्यूजीलैंड ने बराबरी कर मैदानी खेल की समाप्ति पर दोनों टीम को एक एक की बराबरी पर ले लिया। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस एस एन पाठक ने जज आवास का किया उद्घाटन। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस सह खूंटी जोनल जज डॉक्टर एस एन पाठक ने रविवार को जज आवास का उद्घाटन और बार एसोसिएशन भवन सह प्याऊ का शिलान्यास किया। इस क्रम में वे अमरेश्वर धाम गए और पूजा अर्चना की। उन्होंने शिवलिंग पर जलाभिषेक किया। मंदिर के पुजारी ने विधिवत पूजा संपन्न कराई। Justice doctor S N Pathak ने सबकी भलाई और खुशहाली के लिए कामना की। इस दौरान खूंटी के उपायुक्त शशि रंजन और अन्य अधिकारी भी उपस्थित थे। सभी ने भगवान भोलेनाथ के दरबार में शीश नवाए। बोकारो में साइकिलिंग टू ग्लोरी का आयोजन। बोकारो स्टील प्लांट के प्रभारी निदेशक अमरेंद्र प्रकाश के mission active Bokaro healthy Bokaro के तहत बोकारो में cycling to glory cycle rally का आयोजन किया गया। रैली में लगभग 250 प्रतिभागी शामिल हुए। इनमें बच्चे, महिलाएं एवं सीनियर सिटीजन भी उत्साहपूर्वक भाग लिए। साइकिल रैली सेक्टर पाँच पत्थरकट्टा चौक से शुरू होकर गांधी चौक, राजेंद्र चौक, लेक रोड, राम मंदिर होते हुए वापस पत्थरकट्टा चौक के पास समाप्त हुआ। रविंद्रनाथ महतो ने की निशानबाजों की हौसला अफजाई। बारहवीं तीन दिवसीय Jharkhand स्टेट शूटिंग चैंपियनशिप 2022 का समापन रांची के टिकैत उमराव सिंह शूटिंग रेंज होटवार में हुआ। समापन समारोह पर मुख्य अतिथि के रूप में Jharkhand विधानसभा के अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने राज्य भर से आए शूटरों की हौसला अफजाई करते हुए कहा कि Jharkhand खेलों का प्रदेश है। यहाँ के छोटे छोटे गांव से भी बड़े बड़े खिलाड़ी निकलते हैं और विश्व पटल पर अपनी छाप छोड़ी है। ऋण पास की प्रभारी निदेशक डॉक्टर जयती के खिलाफ एफआईआर। ऋण पास में भर्ती विक्षिप्त महिला मरीज तैरू निशा की मौत मामले में ऋण पास की प्रभारी निदेशक डॉक्टर जयती सिमलई के खिलाफ रविवार को कांके थाना में प्राथमिकी दर्ज की गई। महिला मरीज की मौत डॉक्टर जयती सिमलई की कार की चपेट में आने से हुई थी। कांके थाना में प्रभारी निदेशक के खिलाफ आईपीसी की धारा 420, दो सौ उनासी, तीन सौ चार के ए के तहत मामले दर्ज किया गया। इस मामले में सिविल कोर्ट में पतरा टोली निवासी सोनू मुंडा ने सिविल कोर्ट में शिकायतवाद दर्ज कराया था।
हर घर तिरंगा अभियान को लेकर संजय सेठ ने किया तिरंगा वितरण। रांची से बीजेपी सांसद संजय सेठ द्वारा रविवार को आज़ादी के पचहत्तरवें वर्ष पूर्ण होने पर आज़ादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर सभी छह विधानसभा के सभी मंडलों में तिरंगा का वितरण किया गया। इस मौके पर सांसद श्री सेठ ने कहा है कि भारत आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ अमृत महोत्सव के रूप में मना रहा है। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान पर देश भर में हर घर तिरंगा अभियान चलाया जा रहा है। प्रधानमंत्री के आह्वान पर हम सभी को हर घर में तिरंगा लगाना है, कोई भी घर छूटे नहीं। इस मुहिम के जरिए 130 करोड़ भारतीयों को एक सूत्र में पिरोन है। केसीसी के लिए बैंकों को निर्देश दे नीति आयोग। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि 2019 तक 38 लाख किसानों में से मात्र 13 लाख किसानों को केसीसी मिल पाया था। पिछले दो सालों में सरकार के अथक प्रयास से पाँच लाख नए किसानों को केसीसी का लाभ प्राप्त हुआ है, लेकिन अभी भी 10 लाख से अधिक आवेदन विभिन्न बैंकों में लंबित हैं। राज्य सरकार नीति आयोग से सभी बैंकों को केसीसी की स्वीकृति के लिए आवश्यक निर्देश देने का आग्रह करती है। Jharkhand में फसलों में विविधता लाने की दिशा में अभी तक कोई विशेष कार्य योजना पर कार्य नहीं हुआ है। धान अधिप्राप्ति को दो बरस में चार से आठ लाख टन तक पहुंचाया है, लेकिन अभी भी इस क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए केंद्र सरकार और एफसीआई के विशेष सहयोग की आवश्यकता है। रिम्स में बेड छोड़ धरना पर बैठे मरीज। रिम्स के सीटीवीएस विभाग का विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा। शनिवार की शाम ऑपरेशन की तारीख देने की मांग करते हुए कुछ मरीज व उनके परिजन धरना पर बैठ गए। मरीजों का कहना था कि जब तक उन्हें ऑपरेशन की तारीख नहीं मिल जाती तब तक धरना पर बैठे रहेंगे। मरीजों ने cardiac surgeon doctor Vineet Mahajan का भी घेराव किया। उन्होंने अस्पताल से बाहर नहीं निकलने दे रहे थे। डॉक्टर विनीत महाजन ने रिम्स प्रबंधन को इसकी सूचना दी। इसके बाद मेडिकल सुपरिटेंडेंट हिरेंद्र बिरो मौके पर पहुँचे और मरीजों को समझा बुझाकर धरना खत्म कराया। Jharkhand के मत्स्य पालकों को मिलेगा केसीसी लोन। राज्य के मत्स्य पालकों को अब मछली कारोबार से जुड़े विभिन्न कार्यों के लिए पूंजी का अभाव नहीं झेलना पड़ेगा। राज्य स्तरीय बैंकर समिति और कृषि मंत्रालय द्वारा मत्स्य व पशुपालकों को किसान क्रेडिट कार्ड ऋण योजना का लाभ देने के लिए आवेदन मांगा गया है। इसके लिए केंद्र सरकार के निर्देश के बाद विशेष साप्ताहिक अभियान शुरू किया गया है। इसके तहत प्रत्येक शुक्रवार को बैंक शाखाओं में विशेष शिविर लगाकर केसीसी से वंचित किसानों को इसे उपलब्ध कराने को कहा है। किसानों के आवेदन जमा होने के पंद्रह दिनों के अंदर इसकी स्वीकृति व भुगतान की व्यवस्था भी की गई है।
रांची स्टेशन के पास पंडाल बनाने से रेलवे ने दुर्गा पूजा समिति को रोका। रांची रेलवे स्टेशन परिसर में वर्षों से आयोजित हो रही दुर्गा पूजा इस बार विवादों में आ गई है। रेलवे ने आयोजन समिति को पत्र लिखकर दुर्गा पूजा को लेकर किए जा रहे अस्थायी निर्माण को हटाने का आदेश दिया है। पत्र में कहा गया है कि आयोजन समिति द्वारा बिना अनुमति लिए ही पंडाल निर्माण के लिए बांस व अन्य सामग्री लाई जा रही है, इसे तत्काल हटाया जाना चाहिए। इधर रांची रेलवे स्टेशन दुर्गा पूजा समिति के अध्यक्ष मुनचुन राय ने कहा है कि समिति वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस से ही दुर्गा पूजा का आयोजन करती आ रही है। यह राजधानी की सबसे बड़ी दुर्गा पूजा में से एक है। लाखों लोग मां दुर्गा के दर्शन करने यहां आते हैं। समिति में रेलवे के अधिकारी भी शामिल हैं। समिति ने कभी भी रेलवे से अनुमति नहीं ली है। रेलवे द्वारा ही समिति को पूजा के लिए भंडार गृह और जगह भी मुहैया कराई गई थी। आज़ादी का अमृत महोत्सव हजारीबाग डीसी ने जारी किया कैलेंडर। हजारीबाग जिले के सभी विद्यालयों में आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है। डीसी नैसी सहाय ने अमृत महोत्सव को सफल बनाने के लिए विद्यालय के सभी बच्चों को अधिक से अधिक महापुरुषों एवं स्वतंत्रता सेनानियों के विषय में जानकारी देने की बात कही है। महोत्सव को लेकर नौ उत्क्रमिक उच्च विद्यालय खरना विष्णुगढ़ में विशेष पहल की गई। इसमें प्रत्येक कक्षा में बच्चों की हाजिरी के समय उनके क्रमांक बोलने पर और अपने क्रमांक के साथ एक एक कर भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के महान सेनानियों का नाम पुकारा जा रहा है। इससे बच्चों को विभिन्न महापुरुषों के बारे में जानकारी हासिल करने में आसानी हो रही है।